जो हम डेली वाली सब्ज़ी बनाते हैं, उसे बनाने के लिए हमारे पास काफ़ी ज़्यादा टाइम नहीं होता है कि उसमें हम दस तरह के अलग अलग मसाले यूज़ कर सकें ताकि उसका टेस्ट और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाए। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ सिर्फ एक मसाले की ऐसी रेसिपी शेयर की जाए जिसे आप किसी भी तरह की सब्ज़ी, छोले, पराठे कुछ में भी ऐड करो, उसका टेस्ट डबल से भी ज़्यादा हो जाएगा। एंड इस मसाले को ऐड करने के बाद ना तो आपको कोई एक्स्ट्रा धनिया, ज़ीरा, गोलकी या फिर गरम मसाला कुछ नहीं ऐड करना पड़ेगा। ये all in one magical masala है, जिसकी वजह से आपका डेली का खाना भी बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा। एंड आपके साथ मैं शेयर करूँगी कि आप इसे लंबे समय तक कैसे स्टोर कर सकते हो। सो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सौम्या और आप सभी का welcome करती हूँ अपने चैनल पर। सो रेसिपी को बिल्कुल एंड तक वॉच करिएगा ताकि कोई भी स्टेप मिस ना हो जाए। एंड रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ से लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। सो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई लिया है, आप कोई पैन या फिर तवा का यूज़ कर सकते हो। सो अभी फ्लेम ऑन नहीं हुआ है। सो सबसे पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चार बड़ा चम्मच साबुत धनिया और साथ में ऐड कर रही हूँ दो बड़ा चम्मच ज़ीरा और एक बड़ा चम्मच सौंफ, जिसे कि Fennel Seeds भी कहा जाता है। सौंफ के बहुत सारे फ़ायदे हैं। जो हमारी ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है, मतलब कि मुंह से स्मेल आता है, उसमें बहुत ज़्यादा ये सहायता करता है। जब हम बाहर खाने को जाते हैं तो लास्ट में आपने देखा हो कि सौंफ खाने को देता है, तो इसी प्रॉब्लम की वजह से देता है। और साथ में ही डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत अच्छा रखता है और ब्लड को प्योरीफाई करता है। सो नेक्स्ट मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच Black PepperCorn. इसे ज़्यादा नहीं ऐड करना है, सारे मेजरमेंट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, सो एक बार ज़रूर से चेक करना। एंड नेक्स्ट ऐड कर रही हूँ बीस से बाईस के आसपास यहाँ पर लौंग और साथ में ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच साही जीरा। बहुत अच्छा से इससे भी टेस्ट आएगा मसाले में, बट आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हो। एंड नेक्स्ट ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच मेथी। इसे ज़्यादा नहीं ऐड करना because बहुत ज़्यादा कड़वा होता है एंड ठंड में हमें मेथी लेना चाहिए, इसलिए मैंने मसाले में ऐड किया है एंड इससे टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। एंड नेक्स्ट ऐड कर रही हूँ दस के आसपास छोटी इलायची और दो बड़ी इलायची। तो इन दोनों से जो हमारा मसाला है उसमें बहुत अच्छा से अरोमा आएगा, बहुत अच्छा सा टेस्ट भी आएगा, सो ज़रूर से ऐड करना। एंड नेक्स्ट ऐड कर रही हूँ आधा Nutmeg तोड़कर मैंने यहाँ पर ऐड किया है, जिसे कि जाफर भी कहा जाता है। ये हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है एंड इसका अरोमा बहुत ज़्यादा अच्छा है। आप इसे मसाले में ऐड करो एंड मसाले का जो फ्लेवर है एंड जो अरोमा वो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। एंड नेक्स्ट अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ तीन से चार इंच दालचीनी का, जिसे कि Cinnamon Stick भी कहा जाता है। Cinnamon Stick जो आप ऐड करोगे वो हमारा गरम मसाला का काम करेगा, मतलब एक ही मसाले में आपको सारे मसाले का फ्लेवर मिल जाएगा, कोई भी एक्स्ट्रा मसाला नहीं ऐड करना पड़ेगा सब्जी में। और साथ ही मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच के आसपास मैक, जिसे कि जावित्री कहा जाता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप चक्र फूल ऐड कर सकते हो, आप दोनों में से कोई एक ऐड कर लेना।
एंड नेक्स्ट मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच अजवाइन। इससे हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, जिन्हें डाइजेशन में प्रॉब्लम है उन्हें अजवाइन ज़रूर लेना चाहिए। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ पर लिया है पाँच से छः सूखी लाल मिर्च। छोटा वाला मिर्च है बट बहुत ज़्यादा तीखा है। सो यहाँ पर मैं आपको एक टिप्स देना चाहूँगी कि जब आप लाल मिर्च को यूज़ करते हो मसाले के लिए तो जो पीछे वाला डंठल होता है उसका ज़रूर से यूज़ करना, क्योंकि बहुत सारे लोगों को शिकायत होती है कि लाल मिर्च से पेट में जलन होती है, तो वो वाली प्रॉब्लम नहीं होगी। आप ये जो डंठल है पीछे वाला उसका ज़रूर से यूज़ करना। और साथ में ऐड करूँ यहाँ पर चार से पाँच तेज पत्ता, तो दोनों चीज़ों को हम छोटा छोटा तोड़ लेंगे ताकि मसालों के साथ में अच्छे से ये भी भुन जाए। तो चलिए अब मैंने फ्लेम को ऑन कर दिया है, अब भूनना स्टार्ट करेंगे। तो भूनने का टाइमिंग सिर्फ एक मिनट है, मतलब हमें मसालों को सिर्फ गर्म करना है ताकि इसका सेल्फ लाइफ बढ़ जाए। एंड फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे क्योंकि बहुत छोटा छोटा यहाँ पर सामान है वो जल जाएगा, तो आपको ध्यान रखना है। एंड मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट करूँगी कि आप एक बार में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में मसाला मत बनाना, जितना मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ आप इसे पंद्रह से सोलह दिन के लिए आराम से यूज़ कर सकते हो, क्योंकि जैसे जैसे मसाला पुराना होता है उसका टेस्ट कमता है एंड उसका फ्लेवर कमता है एंड उसका जो फ्रेग्रेंस है वो भी कम जाता है। तो आप एक बार में दस से बारह दिनों के लिए बनाओ एंड यूज करो एंड वापस से फिर आप बनाकर इसे स्टोर कर सकते हो। जैसे आप सारे मसाले को बाहर रखती हो, मतलब फ्रिज में नहीं स्टोर करती हो, वैसे आप इसे भी पंद्रह से सत्रह दिनों के लिए बाहर रख सकते हो। तो चलिए मसाले को भूनते हुए अप्रॉक्स एक मिनट का टाइम हो चुका है। सो इस स्टेज पर फ्लेम को ऑफ कर दे रही हूँ एंड ऐड कर रही हूँ चार बड़ा चम्मच कसूरी मेथी, जिसे कि Fenugreek Leaves भी कहा जाता है। तो बस इसे भी हम सभी मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे ताकि ये भी हल्का फुल्का गर्म हो जाए एंड आसानी से पिस जाए। तो चलिए मसाले काफ़ी अच्छे से भून चुके हैं। सो इसे बिल्कुल अच्छे से ठंडा करने के बाद मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ ग्राइंडर जार में। आप छोटा वाला जार यूज़ करना ताकि जो मसाला बिल्कुल फाइन तैयार हो। एंड यहाँ पर थोड़ी सी चीज़ें हम और ऐड करेंगे। सो सबसे पहले मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ वन बाई फोर चम्मच हींग, इससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। एंड नेक्स्ट मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच Turmeric Powder और साथ में ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच नमक, रेगुलर नमक जो हम डेली यूज़ करते हैं, और साथ में ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच Black Salt. नमक, हल्दी, ये सभी चीज़ों से जो हमारा मसाला है उसका टेस्ट बिल्कुल बैलेंस रहेगा। एंड नेक्स्ट अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक चम्मच सूखा आम। अक्सर मैं ऐसे ही सुखा कर रखती हूँ, आप इसकी जगह पर आमचूर पाउडर यूज़ कर सकते हो या फिर आप चाट मसाला भी यूज़ कर सकते हो। एंड नेक्स्ट ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच बीटरूट पाउडर। इससे जो मसाला है उसमें बहुत अच्छा सा कलर आएगा एंड जब आप सब्जी में यूज़ करोगे तो सब्जी का भी कलर अच्छा खासा लाल आएगा। एंड लास्ट अब मैं यहाँ पर सबसे ज़रूरी चीज़ ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर। इससे हमारा मसाला का सेल्फ लाइफ बढ़ेगा एंड जो नमी आ जाती है मसाले में, मतलब मसाले जो सीलने लगती हैं, वो वाली प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए सभी चीज़ों को हम पल्स पर पीस लेंगे, मतलब आपको रोक रोक कर चलाना है, एक बार में आपको नहीं चलाना है वरना मसाला वो तेल रिलीज करना स्टार्ट कर देगा। सो मसाला बिल्कुल पिसकर तैयार हो चुका है एंड पीसते टाइम मैंने इसमें एक चम्मच चीनी ऐड किया था। जब आप बाहर से मसाला लाते हो उसमें हल्का सा मिठास होता है, सो मैंने भी यहाँ पर ऐड किया है, आप एक बार ट्राई ज़रूर से करना। सो बस हमारा all in one magical masala तैयार है। आप इसे स्टोर करो पंद्रह दिनों के लिए एयर टाइट कंटेनर में एंड मैं आपको वापस से बोलूँ कि आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में बनाओ एंड यूज़ करो एंड फिर वापस से बना लो। सो, मैं इस मसाले से बहुत सारी रेसिपीज़ बनाने वाली हूँ। सो उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकती हो ताकि आप भी वो रेसिपी ट्राई कर सको। एंड रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से लिखना। मेरी फ्रेंड्स आपको रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। सो रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करिए। सो मिलती हूँ एक ऐसी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।